नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में तमाम तरह के बदलाव आते हैं, कभी खुशियाँ, कभी तकलीफ़ें। और जब सकारात्मक बदलाव आता है तब जीवन में सुख चैन की प्राप्ति होती है, लेकिन वहीं अगर नकारात्मक बदलाव आ जाए तो फिर परेशानियों से हम घिर जाते हैं। इन तमाम परेशानियों को दूर करने के लिए अक्षय तृतीया के दिन एक उपाय करें। वैसे हम आपको दो तीन उपाय बतलाएंगे। इन उपायों को करने से क्या होगा, आपके घर में अक्षय तृतीया का मतलब अक्षय धन की प्राप्ति करने का दिन, और इस दिन माता लक्ष्मी की कृपा भी बरसेगी और भगवान विष्णु भी आशीर्वाद बरसाएंगे। क्या करें कि माता लक्ष्मी को हम मना लें और अपने घर से जाने ही ना दें। दोस्तों, आइए हम आपको कुछ उपाय बतलाते हैं। अब आपको करना है दिन परिवार में अगर क्लेश हो, कलह क्लेश, वाद विवाद होते रहते हो छोटी छोटी बातों में, तब क्या करेंगे आप? आप घर परिवार में स, अपने सदस्यों के साथ, अपने परिवार के सदस्यों के साथ अगर सुखी जीवन व्यतीत करना चाहते हैं, वैसे तो हर कोई चाहता है, तो आप अपने बेडरूम में नमक एक कांच की कटोरी में ज़रूर रखें। आप चाहें तो टाटा सॉल्ट भी रख सकते हैं, या फिर अगर समुद्री नमक है तो बहुत अच्छा है। अगर आप चाहते हैं कि पैसे आते रहें, टिके भी, क्योंकि हमारे बहुत सारे दर्शक कहते हैं पैसे तो कमाते हैं पर बचता नहीं है, और बहुत सारे ये भी कहते हैं कि पैसा ही नहीं आता, कोई काम धंधे ही नहीं है, जिस भी चीज़ में हाथ डालते हैं वहीं लॉस है, तब क्या करेंगे? जब अच्छा दिन हो ना तब उपाय ज़रूर करना चाहिए। आप एक कांच के गिलास में पानी ले लें, उसमें थोड़ा सा नमक डालकर अपने घर के उत्तर पश्चिम कोने में रख दें और हर हफ्ते नमक और पानी को बदलते रहिए। ऐसा करने से धन लाभ होने के योग बनने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, कभी-कभी हमारे जीवन में वास्तु दोष भी बहुत सारी तकलीफें देता है और कभी-कभी क्या होता है, हमने घर तो बनवा लिया पर कभी ध्यान नहीं दिया कि इस कोने में लेटरिन बाथरूम नहीं होना चाहिए, इस कोने में बेडरूम नहीं होना चाहिए। तो ऐसे में पूरा घर तोड़कर फिर से बनाना बहुत मुश्किल है। तो इन चीज़ों से बचने के लिए आप छोटा सा उपाय ही करें जिससे कि वास्तु दोष भी दूर हो जाएगा। आपके घर में पोछा तो लगता ही होगा, सिर्फ गुरुवार के दिन मत लगाइएगा। और आपको उपाय क्या करना है, पोछे के पानी में अक्षय तृतीया के दिन एक चुटकी या फिर आधा चम्मच नमक डालकर पोछा लगवाइए। इससे घर का वास्तु दोष दूर होगा। आप चाहें तो रोज भी लगवा सकते हैं, सिर्फ गुरुवार के दिन मत लगवाइएगा। और इसके साथ ही अगर आप अपने बाथरूम में कांच की कटोरी में थोड़ा सा नमक रख देते हैं, हर पंद्रह दिन या एक महीने में चेंज करते रहते हैं, आप इसे टॉयलेट में फ्लश कर सकते हैं। इससे भी जीवन में धन का कोई कमी नहीं होता है। अब अगर आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, हमेशा स्वास्थ्य उनका परेशान करते रहता है, तब क्या करेंगे?
तब आप एक नमक का टोटका करें। आप जो व्यक्ति बीमार हैं उनके सिराहने यानी बेड के ठीक नीचे कांच की कटोरी में नमक भरकर रख दें और हर सप्ताह चेंज करें। ऐसा करने से उनके सेहत में देखिएगा धीरे धीरे सुधार होने लगेगा और दवाइयाँ भी अपना काम करने लगेंगी। शनि से भला कौन नहीं डरता है? हर कोई डरता है। शनि देव हैं, राहु हैं, केतु हैं। जब इनके जब कोप चलता है, बुरा दृष्टि चलता है, तब तो जीवन में बहुत सारी परेशानियाँ आती हैं, बाधाएं आते हैं। तो इससे बचे के लिए क्या करेंगे? अगर शनि की साढ़े साती चल रही है, ढैया चल रही है, या फिर कार्यों में सफलता नहीं मिल पा रही है, बिना मतलब के अपयश का सामना करना पड़ रहा है, तब जब भी आप खाना खाते हैं, अगर नमक कम हो दाल सब्जी में, फिर भी आप उसमें ऊपर से प्लेन नमक ना लेकर सेंधा नमक या फिर ब्लैक सॉल्ट जिसे हम काला नमक कहते हैं, उसका आप उपयोग कीजिए। ऐसा करने से शनि के प्रकोप से बचा जा सकता है। आपको तो पता ही है कि बैसाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हम अक्षय तृतीया, जिसे आम बोलचाल की भाषा में अखा तीज भी कहते हैं, हम मनाते हैं। और अक्षय तृतीया का मतलब ही होता है अबूझ मुहूर्त, यानी इस दिन कोई भी शुभ कार्य का शुरुआत आप कर सकते हैं बिना मुहूर्त देखे। वैसे एक दो और भी ज़्यादा अच्छे समय होते हैं, पर बिना मुहूर्त देखे आप कोई भी काम कर सकते हैं, उसमें आपको सफलताएं जरूर मिलेंगी। अक्षय तृतीया का हमारे ज्योतिष में, हमारे हिंदू धर्म में बहुत महत्व है। और ये जो अक्षय तृतीया है, इस दिन जो भी काम आप करेंगे शीघ्र ही शुभ फल देंगे। और आइए हम आपको अब बतला दें, दिन सिर्फ नमक का ही टोटका नहीं किया जाता, बल्कि और भी ढेर सारे उपाय किए जाते हैं। वैसे तो हमने टॉपिक रखा है नमक का टोटका का, तो आइए हम आपको नमक के ही बारे में अक्षय तृतीया के दिन क्या ऐसा करें कि जीवन की तमाम परेशानियां दूर हो जाए। दोस्तों, अगर आपके घर के बच्चे बीमार पड़ते हैं, बार-बार गिर जाते हैं, चोट चपेट लग जाते हैं, तब क्या करेंगे? अक्षय तृतीया के दिन अपने बाएं हाथ में थोड़ा सा नमक रखिए अपने बच्चे के सर के ऊपर से, या आप खुद ही, अगर आपका अभी जैसे केतु और शनि का योग चल रहा है तो चोट चपेट की संभावना बढ़ गई है लगभग सभी के लिए। दो चार राशि हैं लकी, बाकी को छोड़ इनको छोड़ के तो बाकी राशियां परेशान हैं। तो ऐसे में सर से नमक तीन बार वार कर आप अपने बेसिन में डाल दें, या चाहें बहुत ज़्यादा परेशानी है तब फ्लश कीजिएगा बाथरूम में, वैसे आप बेसिन में पानी खोल कर डाल दें। डायरेक्ट नमक कहीं मत गिराइएगा, दोष लगता है। जब भी डालें पानी में ही डालें। दोस्तों, वैसे तो इस दिन सोने चांदी की चीज़ें खरीदी जाती है, जिससे कि बरकत होती है और माँ लक्ष्मी भी आपके पास घर चली आती हैं आपके साथ रहने, और आपके घर में अभाव नहीं रहता। वैसे बहुत सारे तरह के उपाय किए जाते हैं, लेकिन चलिए हम आपको एक उपाय बतला ही देते हैं। नमक के अलावे आप क्या करें कि माँ लक्ष्मी आपके ऊपर प्रसन्न हो।
अक्षय तृतीया के दिन ग्यारह कौड़ी, पीली वाली कौड़ी लीजिएगा और लाल कपड़े में बांधकर पूजे स्थान में रखें। कौड़ियाँ जहाँ होती है ना, वहाँ माँ लक्ष्मी का वास ज़रूर होता है। और इसका प्रयोग वैसे तो तंत्र मंत्र में भी होता है, लेकिन आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, सिर्फ लाकर गंगा जल से शुद्ध कर लें और लाल कपड़े में बांध के रखें। माँ लक्ष्मी देखिएगा फिर कैसे आपके घर में कृपा बरसाती हैं, आपके जीवन की तमाम परेशानियाँ दूर हो जाती है। अगर आपको एकांशी नारियल मिलता है तो आप उसे भी लाकर अपने पूजा स्थान पर स्थापित कर सकते हैं। एकांशी नारियल बहुत तरह के टोने टोटके में काम भी आते हैं और जिनके घर में होता है उनके घर में कभी अभाव नहीं होता। कहते हैं एकांशी नारियल को अगर आप धोकर, बिना किसी को कुछ बताए चुपके से धोकर पी जाते हैं इसका पानी, तो कहते हैं कि बांझ स्त्री को भी बच्चे हो जाते हैं एक से सवा महीने के अंदर। ये बहुत ही अचूक टोटका है। अगर आपके घर में कोई आसपास ऐसे हैं तो आप उन्हें बतलाइए और ध्यान रखिएगा, ये आपको चुपके से करना है, कोई टोके नहीं। फिर देखिए कैसे लाभ नहीं होते हैं। और इस दिन अगर आप माँ लक्ष्मी को केसर हल्दी से पूजा अर्चना करते हैं, खुद को भी तिलक लगाते हैं, तो माँ लक्ष्मी की कृपा भी आपके ऊपर बरसने लगती है। दोस्तों, हम तो बात कर रहे थे नमक के, लेकिन आपके बारे में आपको कुछ जानकारियाँ हमने दी है। वैसे आपको उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आता होगा। हम बात कर रहे हैं चूँकि नमक की, तो चलिए एक और टोटका आपको हम नमक का ही बतला देते हैं। अक्षय तृतीया के दिन आप अपने किचन में सुख समृद्धि के लिए जरूर कीजिएगा। आपको करना क्या है, एक पीले रंग की कपड़ा लें, ज़्यादा बड़ा नहीं लीजिएगा, छोटा ही लीजिएगा, जैसे रुमाल है उसका वन फोर्थ हिस्सा वाला, और उसमें नमक, एक चुटकी केसर, थोड़ा सा सरसों और थोड़ा सा हींग, चार चीज़ डाल दें। अगर संभव हो तो दो लौंग भी डाल दीजिएगा और इसका मोटली बना लें, आ, कलावा से अच्छे से बांधकर, और अपनी किचन में लटका दें। ऐसे जगह ये वाला पोटली लटकाइएगा जहाँ पर आपका तो नज़र पड़े, घर वालों का नज़र पड़े, पर बाहरी लोगों का आते जाते नज़र ना पड़े। आप इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर देखिए माँ लक्ष्मी कैसे आकर्षित होती हैं और आपको किसी न किसी बहाने से जॉब की प्राप्ति हो जाएगी। व्यापारी हैं तो आपके व्यापार अच्छा चलने लगेगा, घर में बरकत होने लगेगी, बच्चे सेटल हो जाएंगे और खुशियाँ पकने लगेगी। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारा ये सब वीडियो पसंद आता होगा।
तो अक्षय तृतीया के दिन सोना खरीदना बहुत शुभ माना जाता है, लेकिन अगर आप सोना नहीं खरीद पा रहे हैं तब आप पाँच रुपये का धनिया ही खरीद कर ले आइए, थोड़ा सा नमक खरीद कर ले आइए, क्योंकि ये लक्ष्मी को बढ़ाने वाला है। और धनिए को आप पानी में भिगो दीजिएगा, अगले दिन इसको अपने घर की मिट्टी में डाल दीजिएगा, गमले में या आंगन में मिट्टी है कहीं भी आप डाल दीजिएगा। ये पौधा बताएगा कि पूरा साल आपका कैसा बीतेगा, कितना पैसे आएंगे।
तो फिलहाल हम आपसे विदा लेना चाहेंगे। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और नमक का महाप्रयोग जरूर कीजिएगा। हर हर महादेव। धन्यवाद।